कारगिल युद के बाद आंतरिक सुरक्षा पर बनाई गई टास्ट फोर्स की रिपोर्ट में दिल देहला देने वाले आंकडे पेश किये 220 जिले यानि देश का करीब 45 फीसदी क्षेत्रफल आतंगवाद की गिरफ्त में आ चुका है पिछले 20 सालों में आतंगवाद ने भारत में 300 लोगों को मौत के घाट उतार दिया है ट्रेनिंग के बाद असम में गुसाए गए इन 3000 बांगलादेशी जिहादियों का एक ही मकसद है उत्तरपूर्वी भारत को काक कर इसलामिस्तान नामक के एक नया मुल्क बनानी की कोशिश करना इस शड़ेंतर का नाम है ओपरेशन पिन कोड तुरक्षा की दृष्टी से अत्यंत मेत्वपूर्ण स्थान है तस सिलीगुडिक कोरिडोर